हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर यह डिक्टेशन 80 से 85 सब्द प्रति मिनट का रहेगा और जो लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आगे डिक्टेशन मिलती रहे महोदे इनके लिए जीवन ताकत है यह जीवन को छलके रूप में परिभासित करते हैं सफलता इनके कदम चूमती है जब तक जीते हैं सान से परंतु अंत बड़ा ही भयानक होता है परंत दिखावा तो पल दो पल का ही ज्यादातर होता है तीसरे वर्ग में समाज के भावावेशी लोग आते हैं इनकी संख्या इन दोनों से कम परंत बहुमत में ही होते हैं प्राया ये असफल प्रताडित होते हैं इनका मस्तिस्क मन एकागरचित नहीं रहता ये इस्वरवादी तो होते हैं परंत आध्यात्म इनके लिए अपनी कमजोरी पर आवरण का ही काम करती है इनका जीवन इनके कर्म पर नहीं वरण भाग्य पर आधारित रहता है ऐसे लोग सबसे ज़्यादा महनत वासंगर्च करते हैं इनके लिए ये कहा जाए कि खेती ये करते हैं और काटता कोई और है तो गलत नहीं वास्ताओं में समाज का यही वह वरग है जहां से पाप और पुन्य जन्म लेते हैं और पलते हैं यही वह वरग है वह धरातल है जहां सब खड़े होते हैं ये प्राया दिल से जीते हैं मस्तिस्क इनका सून्य कहें तो अतिसयोक्ति ना होगी जैसे इट के भटे में खंजर टेटा खूब पका निकलते हैं जिन्हें निव में डाला जाता है यह तब का वही है समाज का सबसे असफल वरग यही है जिन्हें सफलता या तो मिलती नहीं या मिलती है तो इनके पास नहीं रहती इनका पूरा जीवन दुविधा में गुजर जाता है यह ना स्वयम के लिए ही कारगर सिद्ध होते ना परिवार ना समाज के लिए बस इनका इस्थान कुरुछेत्र के मैदान की तरह है जहां हर अस्तरों का परियोग लोग अपने अपने तरीकों से करने को स्वतंत्र होते हैं ये सफलता की रसी को साप समझ कर और साप को जीवहत्या की दुविधा में पढ़कर छोड़ देते हैं पूरा जीवन पाप पुन्य भला बुरा उचित अनुचित कर्तव्यहीनता के बारे में सोचते बिता देते हैं इनकी जिन्दकी उत्तरधायित्व कर्तव्य गुटन बोज आदि सब्दों में ही उलजी रहती है समाज का यह वर्ग जिनके द्वारा किये गए प्रयास या भूल या कार्य से जहां समाज एवं परिवार के अन्य लोग व्यक्तिगत या सामूहिक रूप से लाभानवित होते हैं वे स्वयम में एक असफल व्यक्ति के रूप में जीते हैं वास्ताओं में जीवन इनके लिए संगहर्ज है जहर है जो पीना है समाज या डिक्टीशन असी से पचाथी सब्रति मिनट का था धन्यवाद